और जैसा कि जनता टीवी का आज ये मंच सजा है और हम यहाँ पर पड़ताल कर रहे हैं उन तमाम मुद्दों की, क्योंकि अक्सर डिबेट्स में देखा जाता है कि आरोप प्रत्यारोप के सवालों के बीच कहीं ना कहीं वो ऐसे मुद्दे, ऐसे सवाल जो हैं वो छूट जाते हैं जिनका उठना बहुत ज़रूरी होता है। और मैं यहाँ पर मौजूद तमाम हमारे जो मेहमान हैं उन, उनका यहाँ पर तहे दिल से स्वागत करना चाहूँगी कि अपने इतने बिजी शेड्यूल में से भी उन्होंने हम सब के लिए, जनता के लिए वक्त निकाला। बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर तालियों के साथ हमारे मेहमानों का स्वागत करेंगे। और निश्चित तौर पर सवाल यहाँ पर होंगे, लेकिन सवाल सबसे पहले आपसे, जनता से जुड़े होंगे। और कुल मिलाकर यहाँ पर सबसे पहले मेरा सवाल है खाद्य आपूर्ति राज्य मंत्री कर्णदेव कंबोज जी, आपसे मेरा सवाल है, इन पाँच सालों में अगर बात की जाए इंद्री में तो क्या कुछ बदला? आपको लगता है कि जो चीज़ पहले नहीं थी शायद वो बदली है, और क्या कुछ काम यहाँ पर हुए इन पाँच सालों में?
सबसे पहले मैं जनता टीवी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि इस प्रकार का एक महाकुंभ करके सभी विधायकों को यहाँ बुला करके अपनी बात जनता तक पहुँचाने के लिए जो ये कार्यक्रम आयोजित किया, तो मैं जनता टीवी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। और जहाँ तक आपने भी इंद्री के बारे में मेरे से सवाल पूछा कि इंद्री में 2014 में जब चुनाव हुआ, क्योंकि मैं तो रहने वाला यमुनानगर ज़िले का और रदौर कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैं चुनाव लड़ना चाहता था, लेकिन मेरी पार्टी ने मेरे पर भरोसा करके, विश्वास करके मुझे इंद्री से चुनाव मैदान में उतारा।
जी। जी। हम्म।
और वहाँ चुनाव लड़ने की उस नीयत से मैं पहली बार जब उस क्षेत्र के अंदर गया और उस क्षेत्र का जो पिछड़ापन मेरे सामने आया, मैं देख करके दंग रह गया कि देश तो आज़ाद हो गया, लेकिन इंद्री में जाकर के लग रहा था कि शायद ये हल्का भी आज़ाद नहीं हुआ है। वहाँ की जो सड़कें थी, सभी प्रमुख सड़कें बिल्कुल उनमें एक एक फुट गहरे खड्डे थे और कई सड़कों के ऊपर तो लोगों ने जाना भी बंद कर दिया था।
हम्म।
बराबर में जो झाड़नुमा पेड़ खड़े होते वो आपस में मिल करके वो सड़कें बिल्कुल अवरुद्ध हो गई थी। और जब मैं इंद्री शहर के अंदर वोट मांगने के लिए गया, वहाँ की महिलाओं के द्वारा, वहाँ के बच्चों के द्वारा एक मांग रखी गई कि भाई साहब हम आपको वोट ज़रूर देंगे, यहाँ से आपको चुनाव भी जिताएंगे, लेकिन इंद्री के अंदर कोई पार्क नहीं है। इंद्री एक टाउन ज़रूर है, कस्बा है, नगर पालिका है, लेकिन इंद्री के अंदर कोई भी इस प्रकार का जहाँ सुबह शाम जा कर के कोई माता बहन, कोई नौजवान साथी, बच्चे या बुजुर्ग जा कर के इस प्रकार का कोई अपने स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए वो इस प्रकार के सैर कर सकें या थोड़ी देर अपना मनोरंजन करने के लिए वहाँ जा कर के बैठ सकें, तो इंद्री के अंदर कोई भी इस प्रकार का कोई पार्क नहीं था। एक बार 2007 में वहाँ के स्थानीय विधायक और तत्कालीन मुख्यमंत्री श्रीमान भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने एक उद्घाटन जरूर किया था, एक पत्थर जरूर लगा हुआ था एक जगह कि ये हर्बल पार्क जो है ना डेवलप किया जाएगा, लेकिन वो सिर्फ पत्थर लगा रह गया, वहाँ किसी भी प्रकार का कोई भी डेवलपमेंट का काम नहीं किया गया।
जी। हम्म।
तो जब मैं वहाँ से विधायक बना, मैंने चुनौती को स्वीकार किया और आज आप अगर इंद्री के अंदर जा कर के देखेंगे, एक सुंदर हर्बल पार्क जो वहाँ की बहुत लंबे समय की मांग थी, वो हमने वहाँ बनवाया और आज उसमें सुबह शाम इतनी चहल पहल होती है, इतनी रौनक होती है। और यहाँ तक कि इंद्री के अंदर जो लोग रहते हैं वहाँ रिश्ते होने के बंद हो गए थे क्योंकि वहाँ की सड़कें टूटी पड़ी थी और आज इंद्री के उसी पार्क की वजह से चार दर्जन से ज़्यादा तो रिश्ते वहीं बैठ करके तय हो गए।
जी।
यानी कि इस प्रकार का वो पार्क जो एक सुंदर पार्क है, उसमें लोग अपने सामाजिक बंधन जो है ना, सामाजिक रिश्ते जोड़ने के लिए वहीं का समय रखते हैं और वहीं लड़का लड़की को दिखाने का काम करते हैं, वहीं बैठ करके सारे जो है ना बातचीत करके और वो अपने संबंध बनाते हैं, अपने रिश्ते बनाते हैं।
हम्म। जी। जी। जी।
इसी प्रकार से वहाँ की जो प्रमुख सड़कें थी वो सारी की सारी खराब पड़ी थी, सारी टूटी पड़ी थी, वो हमने प्राथमिकता के आधार पर सारी सड़कों का सुधारीकरण किया, उनको मजबूत बनाया, पहले से चौड़ा बनवाया।
हम्म।
और इंद्री से लेकर के करनाल तक सिंगल रोड था जिस पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, जिसमें यमुनानगर की तरफ से आने वाली ट्रैफिक भी थी, लाडवा से आने वाली ट्रैफिक भी, ट्रैफिक भी थी, जिस पर बहुत एक्सीडेंट होते थे और लोगों को आने जाने में बड़ी परेशानी होती थी।
हम्म।
तो मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को जब 2015 में 4 जून 2015 में हमने विकास रैली के नाम से वहाँ कार्यक्रम किया, तो माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने हमने निवेदन रखा कि इसको फोर लाइनिंग बनाया जाए।
जी। हम्म।
आज मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि वो फोर लाइनिंग हमारी अंतिम चरण में है, हमारी बन करके तैयार होने वाली है, वो कंप्लीट होने वाली है।
जी।
और उसी के साथ साथ हमने लाडवा तक भी उसको जो है ना एक्सटेंड करवाया।
हम्म।
तो अब जो ये हमारी फोर लाइनिंग है वो पूरी पूरी जो है लाडवा तक जो है उस पर काम चला हुआ है। ये हमारा एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हम्म।
इंद्री के अंदर जो हमारा सीएससी था वो उसकी बिल्डिंग बड़ी कंडम हुई पड़ी थी, उसमें किसी भी प्रकार की कोई सुविधा नहीं थी।
जी।
आज हमारा चार मंजिला बिल्डिंग बन करके हॉस्पिटल के तैयार हो गया, पचास बेड की जो है ना वो हमारा हॉस्पिटल होगा और उसमें सभी आधुनिक प्रकार की चिकित्सा सुविधाएं उसमें उपलब्ध होंगी ताकि लोगों को, मरीजों को कहीं बाहर इस समस्या को समाधान के लिए बाहर ना जाना पड़े।
जी। जी।
तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि जो है ना इंद्री के लिए है।
जी।
इंद्री को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम इसका नाम कैसे पहुंचा सकें, इसके लिए मेरे मन में एक योजना थी और वो योजना हमारी फलीभूत भी है। 2015 में जब मुख्यमंत्री जी आए थे तो मैंने उनसे निवेदन किया था, क्योंकि इंद्री के पास से यमुना नदी भी निकलती है, पश्चिमी यमुना नहर भी निकलती है, आगमेंटेशन कैनाल भी निकलती है तो कई बार मैं देखता हूँ कि वहाँ के बच्चे, स्थानीय जो बच्चे होते हैं, नहर में छलांग लगाते हैं, वो स्विमिंग उसी में कई बार तो कई अनजान बच्चे उसमें डूब भी जाते हैं, ऐसी कोई घटनाएं हुई भी हैं।
जी।
तो उसको रोकने के लिए कि हमारे बच्चों को इस प्रकार की तैराकी की जो है ना स्विमिंग की ट्रेनिंग मिले, तो हमने एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक स्विमिंग पूल जो हमारा बन करके और जुलाई में हम उसका उद्घाटन करने वाले हैं, बिल्कुल अंतिम चरण में है।
जी। जी।
तो वो हमारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का है, एट लेन का जो है ना वहाँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जब प्रतिस्पर्धाएं होंगी तो पूरी दुनिया के अंदर जो है ना इंद्री का नाम रोशन होगा।
हम्म। जी। जी।
तो ये हमारी एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी।
इंद्री के अंदर एक शहीद उधम सिंह जी के नाम से एक कॉलेज है जिसमें ग्रेजुएशन तक की शिक्षा दी जाती थी।
हम्म। जी।
तो हमने उनमें पीजी क्लासें स्टार्ट करने के लिए मैंने मुख्यमंत्री जी से निवेदन किया था और वो हमारी पीजी की क्लासें उसमें शुरू हो गई हैं। हमारा उसमें स्टाफ का जो भी क्लास बिल्डिंग रिपेयर करनी थी, एक्सटेंड करनी थी, वो सारा काम जो है ना हमारा शहीद उधम सिंह कॉलेज में वो बन करके हमारा तैयार हो गया।
हम्म। जी।
इसी प्रकार से हमारे क्षेत्र के अंदर कोई भी सब डिवीज़न लेवल का कोई भी स्टेडियम नहीं था, तो मैंने मुख्यमंत्री जी से निवेदन किया, वो हमारा सब डिवीज़न लेवल का जो हमारा स्टेडियम है वो भी हमारा बन करके तैयार हो गया।
हम्म।
अभी जुलाई में हमने उसका उद्घाटन करना है।
जी।
जुलाई में वो जो है ना अपने हलके के लोगों के लिए उसको समर्पित करना है, ताकि हमारे इलाके के जो भी यूथ हैं वो अपने जो है ना जो भी खेल वो खेलते हैं, अपने टैलेंट का वहाँ प्रदर्शन करके, वहाँ प्रैक्टिस करके वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना मेडल लेकर के आएँ।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
तो इस प्रकार का स्टेडियम भी हमने अपने इलाके के अंदर बनवाया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और जब मैंने वहाँ से चुनाव लड़ा था तो इंद्री एक कस्बा है, हमारा एरिया लगभग सारा ग्रामीण एरिया है, एक ही हमारे पास नगर पालिका इंद्री।
हम्म।
और जब इंद्री के अंदर घुसते थे तो इतनी गंदगी थी इंद्री के अंदर, बीच में जंगल और उस जंगल में बहुत बहुत सारा इतना मतलब कचरा जो आसपास के पड़ोस के लोग हैं वो सारा उसमें इकट्ठा कर देते थे।
हम्म। जी।
तो इंद्री के अंदर घुसते ही जो है ना ये लगता था भी किसी कचरा जगहों पर हम आकर के यहाँ जो है ना आए हैं।
हम्म।
तो मुझे बड़ा गलत लगता था, बड़ा बुरा लगता था। तो हमने वो सारी जगह जो अवैध कब्जे भी हुए थे वो सारा कब्जे छुटवा करके और किसी भी प्रकार का कोई भी झगड़ा नहीं होने दिया।
जी। हम्म।
उस सारे की बाउंड्री वाल करा के, वो सारी फॉरेस्ट की लैंड थी, वो सारी हमने खाली करा करके वहाँ फॉरेस्ट का हमने बहुत बढ़िया कार्यालय बनवाया और उसके सारी बाउंड्री वाल करा करके उसमें पेंटिंग करा करके ताकि आने वाले को बहुत ही ये सुंदर लगे।
हम्म। जी।
और उससे जो जो ही हम इंद्री में एंट्री करते थे वहाँ भी एक खाली जगह पड़ी थी जिस पर गंदगी के ढेर लगे हुए थे।
जी। जी।
हमने वहाँ एक चौक बनवा करके और विभिन्न समाजों की तरफ से मांग आने लगी कि इसमें कोई कहने लगा अंबेडकर चौक बनवाना चाहिए, कोई कह रहा है कोई वाल्मीकि चौक बनवाना चाहिए, कोई अन्य नाम से।
हम्म। जी।
तो जब काफ़ी नाम हमारे पास आ गए, चौक एक था, तो हमने उसका एक तरीका निकाला कि इस चौक को हम शहीदी चौक बनाए, क्योंकि शहीद तो सभी समाजों के हैं, और हमने उसको शहीदी चौक का दर्जा दे करके उसमें फाउंटेन लगा करके बहुत अच्छा वो जो है ना बस स्टैंड के बिल्कुल नज़दीक, जो ही आप इंद्री के अंदर एंट्री करेंगे आज से जो पाँच साल पहले का इंद्री था वो आज आपको बदला बदला नजर आएगा।
हम्म। जी। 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 मतलब सूरत यहाँ पर बदली है और बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर तालियों के साथ इस बात का स्वागत होना चाहिए।
बिल्कुल आप अगर वहाँ स्थानीय लोगों से स्थानीय लोगों से जाकर के बात करेंगे, जो आज विपक्ष के लोग भी हैं वो भी ये कहेंगे कि 50 साल में कभी इतना काम इंद्री के अंदर नहीं हुआ जितना इन पाँच सालों के अंदर इंद्री के अंदर।
जी बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अच्छी बात है सर, अच्छी बात है, अच्छी बात है, ये अच्छी बात है। हम भी सुनते हैं कि कई ऐसे जो विपक्षी पार्टी के विधायक हैं वो भी मुख्यमंत्री मनोहर लाल की तारीफ करते हैं। आ, मैं आगे ना चाहूँगी, कुलवंत बाजीगर जी से सवाल मेरा है, गुहला चीका से विधायक हैं। सर आपने, क्योंकि ये कर्णदेव कंबोज जी की बात को ही आगे बढ़ाते हुए मैं ये बात करूंगी, आपने कुछ दिन पहले तो कह दिया है पिचहत्तर प्लस, अब जो लोकसभा में जादू चला था वो haryana विधानसभा में भी जादू मोदी फैक्टर का चलेगा, ये आपका हालिया का बयान है। लेकिन सर अगर आपकी विधानसभा की अगर मैं बात करूं सर, क्या कुछ कार्य करवाए हैं आपने जो कि इन पांच सालों में आप कह सकते हैं कि मैंने बदला है गुहला चीका को, जो पहले नहीं था उसे बनाया है? सर
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करता हूं जनता टीवी का, जो हमें आज यहां बुलाकर इस तरीके से इंटरव्यू लिया जा रहा है, विकास कार्यों के बारे में जानकारी ली जा रही है, पता लगाया जा रहा है, ताकि वो लोग देख सकें और उस पर अच्छी तरह लोगों को जानकारी भी मिले। इसलिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। तो मैं गुला की बात करना चाहूँगा कि गुला हल्का बहुत पिछड़ा हुआ था, जो कि 40 सालों से वहाँ अगर किसी भी बात की, कोई किसी काम की भी बात करें, शिक्षा की बात करें, चिकित्सा की बात करें, ज़मींदारों की नहरों की बात करें, नहरी पानी की या सड़कों की बात करें, तो सब सड़कें टूटी हुई थी और और सुविधा नहीं थी।
जी।
जैसे शिक्षा की बात करते हैं तो हमारे गुला चीका में 12 स्कूल अपग्रेड हुए, 12 स्कूल अपग्रेड और एक बेटियों का कॉलेज कन्या महाविद्यालय बनाया जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी।
हम्म।
और उसके अलावा लगभग तीन करोड़ रुपए मैंने स्कूलों में ग्रांट माननीय मुख्यमंत्री द्वारा दी गई हुई दी, जिससे जिससे स्कूलों में कोई शौचालय नहीं था, जिस स्कूलों में कोई रूम कमरे नहीं थे, या ऐसी ऐसी छोटी मोटी बहुत सी दिक्कतें थी, बहुत प्रॉब्लमें थी।
जी, जी। जी।
और एक आईटीआई की बिल्डिंग चार करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की लागत से बनाई ताकि हमारा गुला हल्का शिक्षा में आगे बढ़ सके।
जी। बहुत अच्छी बात है कुलवंत जी, कुलवंत जी बहुत अच्छी बात है आप ये कह रहे हैं, क्योंकि एक एक कर सवाल मैं ज़रूर पूछूंगी, लेकिन बीच में आपको रोक रही हूँ, माफ़ी चाहूँगी सर।
तो उसके अलावा
आप कह रहे हैं पुरानी मांगों का आप जिक्र भी कर रहे हैं साथ में, गुहला को सब डिवीजन कब वो बन पाएगा, ऐसे सवाल यहाँ पर जनता पूछ रही है सर। पुरानी मांग आपने बोली तो इसलिए ये सवाल मेरे को पूछना पड़ा आपसे।
नहीं, गुला सब डिवीजन है और गुला में आ, मैं तो एक विकास की बात कर रहा हूं अभी, जिस जिस तरीके से बता रहे थे, विकास गुला में कोई कुछ भी नहीं था।
जी। जी। हम्म।
अभी मैंने शिक्षा की बात करी है तो आप देखिए कि शिक्षा में कितना ऊंचे ऊंचे स्तर पे अभी आया है। और उसके बाद अगर मैं चिकित्सा की बात करूं तो चिकित्सा में वहाँ मोर्चरी नहीं थी, कोई हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल तो था तो उसमें कोई एक्सरे मशीन नहीं, कोई अल्ट्रासाउंड मशीन नहीं, ऐसी दिक्कतें थी जिसके लिए लगभग चार करोड़ रुपए माननीय मुख्यमंत्री द्वारा मंजूर किए गए और वहाँ ये सारी सुविधाएं पूरी की गई और मोर्चरी भी जो बनके तैयार हो चुकी है।
हम्म। जी। जी।
और उसके अलावा जैसे आ, हमारा घग्गरपार इलाका है, लगभग 20 गांव घग्गरपार इलाके में पड़ते हैं, वहाँ भी हॉस्पिटल की ज़रूरत थी।
हम्म।
अगर किसी पे इमरजेंसी किसी आम मजदूर ज़रूरतमंद पे पड़ जाती थी तो या तो उसे पटियाला जाना पड़ता था और या उसको कैथल जाना पड़ता था।
हम्म। जी।
और वहाँ भी एक पीएचसी मंजूर की है और जिस जिस पे डॉक्टरों की ड्यूटी लगा भी दी गई है।
हम्म।
और उसके अलावा एक अगौंद में एक पीएचसी एक दो करोड़ रुपए की लागत से वो बिल्डिंग बनेगी और वो पीएचसी की भी मंजूरी मिल गई है।
जी। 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 जी।
और उसके अलावा सब सब सेंटर भी लगभग जैसे भागल में सब सेंटर बनाया है, एक चीका में और सब सेंटर बनवाया है, तो चिकित्सा भी अब बहुत बढ़िया ढंग से हमारे विकास हुआ है।
जी। हम्म। जी।
उसके अलावा सड़कों की बात करें तो जितनी भी सड़कें हमारे गुहला चीका में थी उन सड़कों में खड्डे नहीं, ये कह सकते हैं कि वो खड्डों में सड़कें थी।
जी। हम्म।
तो लगभग बासठ सड़कें जो नई मंजूर की गई, कुछ तो 12 से 18 फुट करने वाली और कुछ गांव से गांव जोड़ने वाली कच्ची थी, वो पक्की सड़कें वो लगभग बनके तैयार हो चुकी हैं।
जी।
और हमारे जैसे फोर लेन नहीं था, एक शहर तो था, वो एक ग्राम की तरह जाना जाता था कि ये गांव है ये, क्योंकि आसपास कहीं भी देखते थे, हमारे आसपास चाहे वो पेवा है वहाँ फोर लेन थी, कैथल है फोर लेन थी, आ, साथ में पंजाब में पटियाला, समाना, आसपास कुरुक्षेत्र फोर लेन थी, लेकिन गुहला चीका में फोर लेन नहीं थी।
हम्म। जी।
तरतालीस करोड़ अठासी लाख रुपए की लागत से हमारे वो फोर लेन मंजूर हुई जो लगभग बनकर तैयार हो चुकी है।
जी।
अगर नहरी पानी की बात करें तो नहरों में जब से मैंने सुरत संभाली है, लगभग तैंतीस चौंतीस साल पैंतीस साल से मैं देख रहा हूँ, तो नहरों में पानी नहीं था।
हम्म।
ये आप हल्के की कहीं से भी जानकारी ले सकते हो, लोग भूल गए थे कि नहरों से भी खेती हो सकती है।
जी।
तो आ, मैंने वहाँ छः नहरें हैं जो जैसे Markanda distributary, Urlana minor, Pahadpur minor, Papsar minor, इन नहरों में टेल तक पानी पहुंचाने के लिए उनसठ करोड़ रुपया मंजूर करवाया और जो टेल तक पानी पहुंचा।
जी।
और उसके अलावा जमींदारों की एक मांग थी कि एक मिट्टी पानी जांच लैब होनी चाहिए, जो मिट्टी पानी जांच लैब भी बनके तैयार हो चुकी है।
हम्म।
और शहर में एक नहर थी मारकंडा डिस्ट्रीब्यूटरी, जो शहर को दो हिस्सों में बंटा हुआ था, उसको अंडरग्राउंड कराने के लिए भी लगभग 19 करोड़ रुपए मंजूर करवाए और वो नहर अंडरग्राउंड हो चुकी है।
जी। जी।
और उसके साथ साथ 22 फुटी रोड बनके तैयार हो गया है और उस पे लोग, हजारों लोग रोज सुबह पाँच बजे सैर भी करते हैं और उसके बाद दिन में वो काम आता है आने जाने के लिए।
जी। चल जी। बिल्कुल।
अभी तो और भी विकास की बात बहुत है।
कुलवंत बाजीगर जी, बहुत बिल्कुल बहुत अच्छी बात है और ये रिपोर्ट कार्ड आप जनता के सामने रख रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। एक और मैं सवाल आपसे पूछूंगी, क्योंकि आप आगे बढ़ने से पहले बस नाम आपको बता देती हूँ। गांव का नाम खरका है जिसे आपने गोद लिया है, वो भी हम आपसे उसमें भी सवाल पूछेंगे, लेकिन मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार राजेंद्र जादौन जी भी हैं। राजेंद्र जी, इन पाँच सालों में बताने के लिए उपलब्धियां बहुत हैं सरकार के पास, और हो भी क्यों ना। अभी जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में 10 की 10 सीटें झटक ली, उससे पहले जींद उपचुनाव हुए, उससे पहले पंचायत चुनाव हुए, काफी अच्छा प्रदर्शन यहाँ पर आया और काफी कुछ बदलाव भी अब haryana की सियासत में देखने को मिला है। सर, अब विधानसभा चुनाव नजदीक है, किस तरीके से अब देखते हैं, वाकई में पिचहत्तर प्लस का जो आंकड़ा बोला जा रहा है, किस तरीके से इसे देखते हैं आप?
देखिए, सरकार का अब तक का रिपोर्ट कार्ड ठीक है और सरकार की सोच और संकल्पनाएं भी ठीक है कि प्रदेश का विकास किस तरह से होना चाहिए, उसका जो है रूपांतरण और ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह से होना चाहिए।
जी।
लेकिन ज़रूरत ये है स्पीड अप करने की, किस तेज़ी से सरकार काम करती है। जिस तरह से सरकार जो है सारे अपने सिस्टम ई गवर्नेंस में ला रही है, ऑनलाइन ला रही है और सिस्टम जो है स्मार्टनेस में आ रहे हैं, उस तरह से सरकार को भी स्मार्ट होने की ज़रूरत है कि वो तेज़ी से लाए।
जी।
वैसे सरकार का रिपोर्ट कार्ड ठीक है और जनता के बीच में जो चुनाव होने हुए हैं उसमें अच्छे रिजल्ट मिले हैं और वो उत्साहवर्धक हैं, तो सरकार जो है आगे बढ़कर अपना जो है इस तरह से उन्होंने अपना पॉइंट तय किया है मिशन 75 का।
जी।
तो ऐसी स्थिति में लगता है कि सरकार आगे भी जो उसकी अपेक्षित सफलता है और जो जिस तरह की उम्मीद उसने उसके उसने बांधी है, तो वो उम्मीदें पूरी होंगी।
जी।
लेकिन कामकाज की कसौटी पर भी सरकार को बहुत कुछ काम करना बाकी है।
हम्म जी।
जो उसने घोषणाएं की अब तक, वो उन घोषणाओं के लेवल पर पूरा खरा उतरने की ज़रूरत है।
हम्म जी।
तो ये स्थिति है।
जी।
तो चुनाव में सफलता मिल सकती है, आगे जो है उम्मीदें जताई, क्योंकि लोगों को उम्मीद है कि सरकार कुछ करके दिखाएगी।
चलिए बिल्कुल, अब कर्णदेव कंबोज जी मेरे सवाल हैं और वो दो सवाल मैं आपसे पूछूंगी। मुझे लगता है कि दो सवाल अगर नहीं पूछे गए तो फिर सही नहीं होगा ये बात, क्योंकि रोजगार का वो जो मुद्दा है बहुत महत्वपूर्ण है। ये कहा जा रहा है कि इंद्री में, आपके हलके में लोग पूछ रहे हैं ये सवाल कि इंद्री में कोई भी बड़ी इंडस्ट्री नहीं लगी है जिसकी वजह से रोजगार की जो समस्या है वो ज़्यादा है। दूसरा सवाल ये है कि इंद्री के लगभग बत्तीस गांव से होकर गुजरने वाली जो धनोरा स्कैप में पिछले कई साल से यमुनानगर की फैक्ट्रियों का दूषित पानी चल रहा है, जिसकी वजह से कई जो इससे लगते गाँव हैं वो काफ़ी परेशान हैं, आंदोलन भी काफ़ी हुए हैं लेकिन समाधान नहीं। आप मंत्री और हल्के के विधायक हैं सर, इस पर क्या कुछ काम है? ये दो बहुत महत्वपूर्ण सवाल हैं।
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण दो सवाल आपने पूछे हैं।
जी।
जहाँ तक रोज़गार की बात है, रोज़गार के लिए इंडस्ट्री हमारे हलके के अंदर आए। अभी हमने फूड क्लस्टर के नाम पर एक अभी एक जोन बनाया है मुगल माजरा में, और उसमें जो इंडस्ट्री है, फूड से संबंधित इंडस्ट्री इंडस्ट्री है, वो उसमें हम जो है ना वो डेवलप कर रहे हैं। उसमें भी लगभग 2000 के करीब जो है लोगों को रोज़गार मिलेगा। और उसके साथ साथ अभी हमने एक अभी लगभग पंद्रह दिन पहले एक सबमिट भी किया था, सभी उद्योगपतियों को बुलाया था, सबसे हमने निवेदन भी किया कि ज़्यादा से ज़्यादा फूड प्रोसेसिंग के जो है ना इंडस्ट्री हमारे इलाके के अंदर लगाए, क्योंकि हमारे इलाके का हमारा इलाका जो है वो वेजिटेबल का इलाका है और वेजिटेबल की प्रोसेसिंग के लिए, क्योंकि जब पीक का सीज़न होता है तो वेजिटेबल काफ़ी मात्रा में उत्पादन होता है उस समय, तो उस समय उनको किसानों को भी ठीक प्रकार से रेट नहीं मिल पाता। अगर उनको प्रोसेस करके कुछ लंबे समय तक उनको रखा जा सकता है तो उसमें किसानों को भी लाभ मिलेगा और जब वो प्रोसेसिंग यूनिट लगेंगे तो उसमें काफ़ी लोगों को रोजगार भी मिलेगा। कुछ लोग परिवहन के साधन करेंगे, कुछ लोग पैकेजिंग का काम करेंगे, कुछ लोग अन्य प्रकार का काम करेंगे, तो उससे जो है ना रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे।
जी जी।
तो इस प्रकार की हम जो है कोशिश कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से भी निवेदन किया था कि हमारे इलाके में हमारे चार ऐसे बड़े गांव हैं जो एक ही जगह उनकी पंचायत की हज़ारों एकड़ ज़मीन है और उन पंचायतों ने ऑफर दी है कि कोई बड़ी इंडस्ट्री, हमारे जो सांसद है संजय भाटिया जी, मैंने उनके सामने भी वो ऑफर रखी है कि अगर कोई इस प्रकार की कोई केंद्र सरकार की कोई योजना और वो कोई बड़ा कारखाना जो रोजगार पूरक कारखाना हो वो हमारे इलाके के अंदर अगर लेकर के आए तो हम इन पंचायतों से ज़मीन जो है ना उनको उपलब्ध करवा देंगे।
जी। हम्म। जी। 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 हम्म। जी जी।
तो इस प्रकार का प्रयास हमारा चल रहा है। दूसरा, जहाँ तक धनोरा एस्केप की जो एक गंदे नाले की आपने बात की है, ये गंदा नाला यमुना नगर से निकलता है और यमुना नगर रादौर से होता हुआ इंद्री क्षेत्र में प्रवेश करता है और इंद्री के काफ़ी गांव जो है निश्चित रूप में इससे प्रभावित होते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
बड़ा गंदा पानी इसमें से, और वो भी केमिकल वाला पानी, तो क्योंकि जगाधरी के अंदर जो इंडस्ट्री है और वो बर्तन उद्योग में कई प्रकार के केमिकल जो है ना यूज किए जाते हैं, वो केमिकल युक्त पानी भी इसी नाले के द्वारा जो है ना ये सारे क्षेत्र के पानी को ख़राब कर रहा है और वहाँ से काफ़ी स्मेल भी होती है, लोगों को परेशानी होती है।
जी। हम्म। हम्म। सर काम हुआ उस पे क्या?
उस पर हमने कई तरह से काम करने की कोशिश की है। पहले तो क्योंकि ये यमुना नगर से नाला निकलता है तो हमने पब्लिक हेल्थ और इरिगेशन और पोल्यूशन डिपार्टमेंट तीनों डिपार्टमेंट को बुला करके हमने जो है ना मीटिंग की है और मीटिंग में हमने निर्णय लिया था कि यमुनानगर से निकलने वाला नाला, क्योंकि जमुना भी यमुनानगर से निकलती है और ये नाला भी यमुनानगर से निकलता है और ये आगे जाकर के गिरता भी यमुना में ही है कुंजपुरा के पास।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो मैंने सभी डिपार्टमेंट के लोगों से कहा था कि इसको क्यों ना, क्योंकि आठ दस किलोमीटर पड़ता है यमुनानगर से जो यमुना का एरिया है, तो इसको सीधा यमुना में अगर वहाँ भी डालना है अपना ट्रीट करके यहीं उसको यमुना में डाल दें।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो जब उसका सर्वे कराया गया तो उसमें जो है ना लेवल की समस्या आई, बैक फ्लो की समस्या आई।
हम्म।
वहाँ यमुना का लेवल जो है ना ऊंचा है और ये जो है यमुना नगर जो है नीचे में है, तो उसमें यमुना का जो पानी है वो बैक फ्लो की समस्या आ रही थी, तो वो स्कीम हमारी जो है ना कारगर साबित नहीं हुई है।
जी। जी।
उसके बाद जो हमारा पब्लिक हेल्थ है उससे हमने बातचीत किया। पब्लिक हेल्थ जो है वो तीन दो ट्रीटमेंट जो है ना सीवरेज एसटीपी जो है वो यमुना नगर में लगा रहा है।
जी। हम्म। जी।
एक तो उनका चलकर बन करके तैयार होगा और वो वो ट्राई कर रहे हैं कि ये ठीक चलेगा नहीं चलेगा।
जी। हम्म।
तो ये दो तो हमारे एसटीपी बन करके तैयार हो गए हैं।
जी।
दूसरा, हमने अभी एक प्राइवेट कंपनी है इंटरनेशनल लेवल की, एजी डॉटर, पीछे हमने अपने सभी डिपार्टमेंटों को, बल्कि रेरा को भी हमने उसमें बुलाया था।
जी।
वो कंपनी ये दावा करती है कि इस पानी से हमने, मैंने मौके पे जा कर के उनको ले जा कर के उसको दिखाया भी है और कई बार वो हमारा वहाँ विजिट कर चुके हैं, कई प्रकार के जो है ना उन्होंने वो समाधान उसके दिए हैं।
जी।
तो वो ये कहते हैं कि इस पानी से हम पेट्रोल भी बना सकते हैं, डीजल भी बना सकते हैं, इससे हम गैस भी बना सकते हैं, इस पानी को हम ड्रिंकिंग वाटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, रिसाइकलिंग करके ड्रिंकिंग वाटर में भी कन्वर्ट।
रिसाइकल कर देंगे उस। उम्मीद है सर इस पर जल्द काम हो पाएगा?
इस पर जो है ना वो, क्योंकि वो कंपनी, इस प्रकार की कंपनियां हमने, सरकार ने एक पैसा भी खर्च नहीं करना है, सारा काम उन वो करेंगे।
जी।
उनकी सिर्फ एक ही शर्त है कि जो प्रोडक्ट सरकार को बनवाना चाहती है और सरकार उस प्रोडक्ट की हमें गारंटी दे दे कि सरकार उसको खरीदेगी, इसलिए नहीं वो सारा वो सारा काम तो बाद का काम है, पहले उनको जमीन चाहिए।
हम्म। जी अच्छा, इसलिए ये काम, इसलिए काम रुका हुआ। ठीक ठीक है, ठीक है।
अभी नगर निगम यमुना नगर से हमने प्रस्ताव जो है ना वो पास करवा करके और वो हमारा यहाँ प्रोसेस में है, जल्दी वो काम, वो कई स्टेजों से वो पार हो गई है और सारे अधिकारी भी इच्छुक हैं कि जल्दी से जल्दी, क्योंकि ये इंडिया का सबसे पहली इंडस्ट्री होगी जो इस प्रकार, क्योंकि ये समस्या जो स्टॉर्म वाटर है ये सारे सारे देश के अंदर है और ये सारे देश के अंदर है ना एक मॉडल पेश होगा और पूरे देश के अंदर, क्योंकि जो अगर इंद्री के अंदर ये कामयाब हुआ तो ये पूरे देश के अंदर इसको अडॉप्ट किया जाएगा।
जी। जी। जी जी। हम्म। जी जी। बहुत अच्छी बात है ये रिसाइकलिंग। जी। जी। पूरे देश के अंदर। और वैसे भी haryana में तो कई काम ऐसे हो रहे हैं कि पूरे हर राज्य में इसको मॉडल की तरह कहा जा रहा है।
ये एक, एक जी जी, तो हम उस पर उस पर काम करें, हम उस पर काम करें।
बिल्कुल। कुलवंत बाजीगर जी, आ, दो सवाल आपसे भी मैं यहाँ पूछूंगी, हालांकि दोनों अपोजिट सवाल हैं। आप गुजरात दौरे पर गए थे अभी और गुजरात से वापस आने के बाद आप क्या लेकर आए वहां से? और दूसरा चीज, दूसरी चीज, क्योंकि आपके विधानसभा की अगर मैं बात करूं और आपका गोद लिया हुआ गांव खरका गांव है, लोगों की समस्या है कि वहां पर विकास हुआ है, कुछ खास विकास नहीं हुआ है, और नशे के मुद्दे की समस्या पर आपने अभी तक कुछ नहीं कहा। आपने सारी चीजें तो गिनवा दी सर, लेकिन नशे का जो मुद्दा है वो अभी भी अधूरा है। ये दो ऐसे सवाल हैं, अपोजिट सवाल है, लेकिन मैं चाहूंगी कि आप इस पर जवाब दें प्लीज सर।
गुजरात की बात करें तो गुजरात में एक हमारी कमेटी का टूर गया था जिसके चेयरमैन प्रदेशाध्यक्ष हमारे सुभाष बोराला जी थे। तो वहाँ के स्पीकर साहब से मीटिंग की और वहाँ के ऑफिसरों से भी जो मीटिंग की, तो जो सोलर लाइट के बारे में देख के या नहरी पानी की भी बात की थी और पब्लिक हेल्थ की भी वहाँ कई चर्चाएं की जो बात की थी, और वो वो हम यहाँ कोशिश कर रहे हैं कि आके देख के जो वहाँ हमारे से अच्छा है वो वो हम यहाँ करें। तो आ, दूसरी बात आप एक कह रहे हो खरका गांव में, भी खरका गांव में विकास की बात करें, खरका गांव वाकई में हाँ खास विकास की बात बताता हूँ मैं आपको।
जी कुछ खास विकास नहीं हुआ, ये बता, विकास हुआ है, ठीक है
खरका गांव बहुत ज़्यादा पिछड़ा हुआ था, बिल्कुल बहुत पिछड़ा था, इसीलिए मैंने वो गांव गोद लिया, जिसमें मैं अब तक दो करोड़ रुपए तो सीधे तौर पे लगा चुका हूँ।
जी।
लगभग बासठ तिरसठ गलियां जो डेरों में पहुंचे, क्योंकि वो डेरों में ज़्यादा बसा हुआ है खरका गांव, बासठ तिरसठ गलियां डेरों में बनाई और गांव की गलियां तो काफ़ी तो बनती रहती हैं, टूटती रहती हैं, वो भी काफ़ी बनाई।
हम्म, जी।
और गांव में एक पावर हाउस साढ़े पाँच करोड़ रुपए की लागत से बनाया, एक वहाँ मेन सड़क छः करोड़ रुपए की लागत से लगभग चौड़ी सड़क करवाई और वो बिल्कुल ठीक करवाई। बाकी उसमें आ, पानी की ज़रूरत थी, पाइपलाइन लीकेज थी और जिसके लगभग साठ लाख रुपए मंजूर करवाए और वो पूरी पाइपलाइन बदली जाएगी। और वहाँ जब गांव में हम जाते थे तो बाहर स्कूल के पास वहाँ बिल्कुल बुरा हाल था, वहाँ लगभग चालीस पैंतालीस लाख रुपए की लागत से ब्लॉक लगवाकर वो स्कूल के सामने सारा वो पक्का करवाया। और बहुत से काम ऐसे, एक गांव को एम्बुलेंस दी, विधायक कोटे से एक एम्बुलेंस दी और जिससे गांव में कभी भी कोई समस्या कोई दिक्कत आती है तो वो ज़रूरत पूरी हो। और एक नशे को लेके भी एक वहाँ कमेटी बनाई गई, क्योंकि नशा एक सामाजिक बुराई है। हमारा इलाका पंजाब के साथ सटा हुआ है, आपको पता है पंजाब में बड़ी दिक्कतें आई, तो इसीलिए वहाँ एक कमेटियाँ बनाई हुई हैं और उन कमेटियों द्वारा जो भी अगर कहीं नशे की शिकायत आती है तो उस उनको पकड़ के उन पर कार्रवाई होती है।
जी बिल्कुल।
तो ये नशा तो सरकार तो कोशिश करती है, लेकिन एक समाज की टीम भी उसको ठीक कर सकती है, तो वो हम सबको संभालना होगा।
जी।
और दूसरी बात, आप विकास की जिस तरीके से बात, अभी मैंने मेरी बात पूरी नहीं की थी, अभी तो मैंने स्टेडियमों के बारे में नहीं बताया।
जी। जी।
मेरे गुला चीका में कोई स्टेडियम नहीं था, चार स्टेडियम बनवाए, जिस तरीके से एक अंदली में मंजूर करवाया, एक माजरी में शहीद ऊधम सिंह जी के नाम से मंजूर करवाया और एक बहुपुर में लगभग बनके तैयार हो चुका है, एक चीका में लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए की लागत से, जिसके लिए ज़मीन का रेजुलेशन पड़ गया है, जिसका काम जल्दी शुरू होने वाला है। उसके अलावा ज़मींदारों को जैसे पावर हाउस की दिक्कतें, बिजली की दिक्कतें आती थी, तो ग्यारह पावर हाउस गुला चीका में जो लगभग बनकर तैयार हो चुके हैं।
हम्म। जी। लेकिन जी।
तो बहुत से जैसे फायर ब्रिगेड की वहाँ एक ही पुरानी गाड़ी थी वो टूटी थी, इसीलिए दो गाड़ियाँ वो आ गई हैं, वो दो गाड़ियाँ मंगवाई।
जी। नहीं, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, आपने काम बहुत किए, चल नहीं नहीं बिल्कुल सर, काम तो पांच साल होते होते अगर काम कम हुए तो फिर तो ये गलत होगा, आपने काम किए तभी आप बता रहे हैं।
उसके अलावा उनकी बिल्डिंग बनवाई। काम तो बहुत, अभी तो मैं गिनवाऊंगा, वहाँ तो कुछ भी नहीं था।
लेकिन सर वजह क्या है कि आप
जी जी, जो आदमी जो आदमी ये कहते हैं कि खरका में काम नहीं हुआ, मैं कहता हूं दो करोड़ रुपए लग चुके हैं और उसके साढ़े पांच करोड़ का वो कम से कम टोटल अगर जोड़ें तो
नहीं नहीं सर, वजह क्या है सर, वजह क्या है कि आप लोगों के बीच जाते हैं तो विरोध इस बात को लेकर झेलना पड़ता है कि हल्के की सुध आपने कभी नहीं ली, क्योंकि सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूल की जमीन पर कब्जा करने की कोशिश की गई, आपका भी इस मामले में विरोध हुआ, मामला हल हुआ क्या?
नहीं। ये मेरे ध्यान में किस कौन से स्कूल की बात कर रहे हो, कौन से, अगर किसी ने कोई ऐसा करने की कोशिश की तो वो गलत है, कहाँ की बात है?
ऐसा कोई मामला संज्ञान में आपके नहीं आया?
ऐसा बिल्कुल कोई मामला है नहीं। सरकारी स्कूल, लोग तो सरकारी स्कूल के लिए लोग जमीन देते हैं, कब्जा कौन किसी को करने देगा?
जी।
ये तो फालतू की अफवाहें लगती हैं और वो किसने किया है बताओ मेरे को, मेरे तो कोई ऐसा ध्यान में नहीं है। तो गुला चीका के बारे में मैं एक ही बात बताऊं कि इतना विकास करवाया है, मैंने मंच के माध्यम से ओपन तौर पे स्टेज पे भी ये बात कही है, पीछे पंजाब केसरी का इंटरव्यू था उसमें भी बात कही कि जितने आज तक गुला चीका में विधायक रहे हैं, जो भी, चाहे वो दिलूराम जी हैं, ईश्वर सिंह जी, बूटा सिंह जी, डांडा जी, मैंने तो सभी को ये बात कही है कि आप जैसे मंच आपने लगाया, ऐसा मंच लगे, एक तरफ वो सभी हों, दूसरी तरफ मैं हूं, अगर उन सभी अपना विकास जोड़ लें, अगर उनसे भी दो गुना विकास अगर ज्यादा ना हुआ हो, मैं इस्तीफा देके उनको नेता मान लूंगा।
जी। जी।
ये मैं सबके बीच में मैंने ओपन चैलेंज किया है।
जी।
और आज भी मेरे को जैसे आपका कुछ दिन पहले संदेश आया था कि यहाँ प्रोग्राम है, मैं तो बल्कि ये सोच रहा था, पूरी जानकारी नहीं थी भी वहाँ जितने भी विधायक रहे हैं शायद वो सामने हो, मैं तो सोच रहा था अब आनंद आएगा बात करने का कि उन्होंने क्या किया और हमने क्या किया, लेकिन आपने तो यहाँ जी।
जी, जी, जी। नहीं सर, ये मंच आज इसलिए लगाया है क्योंकि जनता ये जाने कि आपने पाँच साल में क्या किया है, और यही इसीलिए आज हम ये सवाल जो है आपसे पूछ रहे हैं। राजेंद्र जदौन जी, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगी क्योंकि कुल मिला के बताने के लिए यहाँ पर बहुत बहुत कुछ है, उपलब्धियां यहाँ पर बहुत कुछ है, लेकिन कुछ ऐसे मुद्दे हैं क्या प्रदेश में अभी भी जो उस पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है। अगर वर्तमान सरकार की बात की जाए, क्योंकि मनोहर लाल सरकार में मैंने जितना अब तक देखा है, जितनी खबरें हम लोग पढ़ते हैं कि इनके विकास के मॉडल को दूसरे राज्यों में बहुत तरजीह दी जाती है। ये कहा जाता है कि इस मॉडल जो कि haryana में इसको इस, लागू किया गया है, ये हमें लागू करना चाहिए, तारीफ होती है सर, लेकिन कुछ ऐसे काम कि जिन पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, वक्त बहुत करीब आ गया है।
देखिए, जैसे ये ऑनलाइन ट्रांसफ़र पॉलिसी दूसरे स्टेट्स ने भी, जैसे यूपी ने उसको एडॉप्ट किया है और पंजाब में भी ये भी टीचर्स के ट्रांसफ़र्स के लिए उन्होंने ऑनलाइन ट्रांसफ़र पॉलिसी बनाई है, तो इस तरह से है।
जी। जी।
लेकिन haryana सरकार को और भी कुछ बहुत सारे काम करने हैं।
जी।
जैसे ये काम्बोज साहब बैठे हुए हैं, अब इनके डिपार्टमेंट में भी फूड सिक्योरिटी का इशू बहुत बड़ा है, जो खुली मंडियों में रखा जाता है और अभी गोडाउन्स की इनके पास बड़ी कमी है और बहुत कई बार इनके सामने मुद्दा उठाया गया है। इस पर ये योजनाओं को भी बताते रहे हैं, लेकिन वो योजनाएं जिस ढंग से, जिस गति से लागू होनी चाहिए थी उस तरह से नहीं हो पा रही और तमाम जो है एक हमेशा एक जोखिम बनी रहती है कि काफ़ी जो है अनाज खराब हो जाता है, बर्बाद हो जाता है।
जी। जी।
हालांकि इन्होंने काम भी किए, कई जो है फूड सप्लाई को ऑनलाइन किया है, सारे सिस्टम को ठीक किया है, उससे जो बोगस जो थे कार्ड होल्डर वो भी सॉर्ट आउट हुए हैं।
बिल्कुल। जी। हम्म।
तो इस तरह की काम तो हो ही रहा है, लेकिन स्पीड और बहुत सारी चीज़ें फोकस करने की, मेडिकल लाइन में भी बहुत ज़रूरत है, डॉक्टर्स की कमी है, हर ज़िले में मेडिकल स्टोर कॉलेज खोलने की जो बात थी, हाँ, हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ अभी बहुत कुछ करना बाकी है।
जी। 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 चलिए, कुल मिलाकर हर क्षेत्र में ध्यान देने की यहाँ पर जरूरत है और समय बेहद कम है क्योंकि और हमारे हमारे भी चर्चा का समय बेहद कम है। मैं बहुत जल्दी यहाँ पर चाहूंगी संक्षिप्त शब्दों में सर आप प्राथमिकताएं बता दीजिए आगे के लिए कर्णदेव कंबोज जी की आपकी बहुत संक्षिप्त में मैं जानना चाहूंगी क्योंकि समय के अभाव है, अगला सेशन यहाँ पर शुरू होने वाला है, आगे की प्राथमिकताएं आपकी क्या रहेंगी?
देखिए, अपने क्षेत्र में जिस प्रकार से हमने डेवलपमेंट के काम पाँच साल के अंदर कराए हैं, अभी पाँच साल पूरे नहीं हुए हैं, अभी तीन महीने हमारे पास और बकाया हैं और इन दो तीन महीने में भी हम बहुत काम करने वाले हैं। ए, हमारे क्षेत्र में जो जो चीज़ें हमने सोची थी वो लगभग जो है पूरी हो गई है। लोग भी अब ये कहने लगे, जब गांव में हम जाते हैं तो कई गांव के सरपंचों ने तो ये कहा कि हमारे यहाँ कोई डिमांड नहीं रही, अपनी तरफ से आप अगर कुछ अनाउंस करना चाहें तो कर दें।
जी। जी।
यानी कि इस प्रकार की स्थिति अब है।
चलिए, जी।
और आने वाले समय में जो मेरा एक टारगेट है, जो हमारा एक मकसद है कि हमारे इलाके में एक महिला कॉलेज जरूर खुले, उसके लिए मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को कई बार निवेदन किया है और मुख्यमंत्री जी ने कहा कि 20 किलोमीटर तक अगर कोई महिला कॉलेज नहीं है तो वहाँ महिला कॉलेज जरूर खोलेंगे।
हम्म। हम्म। जी। जी।
हमारा जो वो नॉर्म पूरा नहीं होता।
जी।
और उन्होंने कहा भी ये 20 किलोमीटर वाला जब जो है पूरा हो जाएगा, उसके बाद जब हम ये उससे कम वाला लेंगे तो सबसे पहले आपका कॉलेज बनवाएंगे।
हम्म। जी। जी। जी।
तो उन्होंने मेरे को आश्वासन दिया।
जी।
तो निश्चित रूप में हमारे जो एरिया के अंदर है महिला कॉलेज जरूर बनेगा।
जी।
और टेक्निकल एजुकेशन के लिए हमने एक आईटीआई हमारी जो है ना निर्माणाधीन है, अभी बन करके तैयार हो जाएगी, उसमें जो है ना नेक्स्ट ईयर से हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी।
जी, जी, चल जी, बहुत अच्छी बात
हमारे इलाके के अंदर अब कोई ऐसी कोई बड़ी योजना वो सिर्फ हम चाह, चाह रहे हैं तो वो ये चाह रहे हैं कि हमारे वहाँ कोई इस प्रकार की इंडस्ट्री आए ताकि हमारे क्षेत्र के ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को रोजगार मिले।
जी। चलिए, बहुत अच्छी बात है, रोजगार के लिए, महिलाओं की शिक्षा के लिए आप सोचते हैं।
हमारा टारगेट आने वाले समय में ये रहेगा।
कुलवंत बाजीगर जी, बहुत संक्षिप्त में मैं चाहूंगी क्योंकि अगला सेशन शुरू होने वाला है। एक ऐसी प्राथमिकता जो आप अब चाहते हैं कि कम से कम वो जल्दी से पूरी हो जाए, उसके बाद चुनाव की दहलीज तो बहुत नजदीक है फिर।
नहीं, काम तो हमारे बहुत हुए हैं। मैं तो कहूँगा कि हम बड़ी किस्मत वाले हैं जिनको माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और haryana प्रदेश में माननीय manoherlal जी के नेतृत्व में इतना अच्छा काम करने को मिला, जो कि इतना विकास हुआ कि मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, पिछले महीने मैंने पूरे गुला हलका की जितने भी संस्थाओं के प्रधान हैं, उनको जितने भी सरपंच हैं, जितने भी चेयरमैन हैं, जितने एक्स चेयरमैन हैं, जितने एक्स सरपंच हैं, सबके लिए एक बहुत बड़ा एक खुला दरबार लगाया और उसके अंदर मैंने सबको ये बात पूछी कि कोई भी ये काम बताओ कि जो काम छूट गया है वो बताएं।
जी। जी। जी, जी। जी। हम्म।
ये पेपर में बहुत बड़ा छपा था और पेपर में ये बताया कि आज तक किसी विधायक ने इस तरीके से लोगों से राय नहीं जानी कि हमने क्या करवाना है।
जी।
तो मैं वो इसलिए बुलाया मैंने क्योंकि काम तकरीबन मैंने करवा दिए थे और और भी जो काम ध्यान में आए वो माननीय मुख्यमंत्री जी को मैंने दिए हैं, लेकिन ज़्यादातर उसमें inld और congress पार्टी के भी लोग आके वो भी आके ये कहते नजर आए कि जितना विकास माननीय manoherlal जी की सरकार में अब हुआ है इतना विकास कभी नहीं हुआ।
जी। जी।
और एक बात मैं और बताऊंगा कि हर विधानसभा में कहीं ना कहीं विपक्ष बड़े बड़े प्रोग्राम करता रहता है, वो नारे वगैरह लगाना करता रहता है, लेकिन अब की बार पूरे haryana में ही कहीं नहीं, लेकिन गुला चीका की विशेष बात करूंगा कि गुला चीका में किसी भी inld वाला ग्रुप था जो कभी वो आज तक कोई भी प्रोग्राम नहीं कर पाए क्योंकि कोई मांग ही नहीं छोड़ी, और congress वाले वहां विपक्ष नहीं निभा पाए, congress वालों ने कुछ नहीं किया।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। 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 जी।
और मैं लगातार लोगों को मिलने के लिए, जो समय की बात आप पहले कह रहे थे, मैं तो ये कहूंगा कि आज तक कोई भी राजनीतिक आदमी इतना समय नहीं देता जितना समय मैंने दिया है।
जी।
मैं रात के 12 बजे तक ऑफिस में बैठता हूं, ये बात एक अलग सी लगेगी आपको, क्योंकि सुबह से रात तक लगातार 12 बजे तक बैठना, और मैंने ये चैलेंज किया है, कोई अगर 11:30 बजे भी आके मेरे ऑफिस में आके और वहां से खाली चला जाए, ये बता दे कि मेरे को विधायक नहीं मिला, तो मैं इस बात के लिए भी कहने के लिए तैयार हूं।
जी। चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि अपने जो विधायक हैं वो जनता के बीच रहते हैं और अपने काम को इतना तरजीह देते हैं। एक बार फिर तालियों के साथ बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूंगी आप सभी मेहमानों का। कर्णदेव कंबोज जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और साथ ही कुलवंत बाजीगर जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और साथ ही राजेंद्र जादौन जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप इस चर्चा में आए, क्योंकि जनता से जुड़े मुद्दे जो हैं वो जनता टीवी आज इस मंच से उठा रहा है। और अब अगले सेशन की ओर बढ़ेंगे।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।